हेलो फ्रेंड्स, jayshri stitching में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम 38 इंच chest size के kurti की cutting करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो kurti का कपड़ा है मेरे पास, इसमें ये पोटली बटन्स लगे हुए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर पोटली बटन्स को निकालेंगे यहाँ से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको आर्मोल के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाली हूँ। और इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से kurti cutting करना सीख जाएंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने सभी पोटली बटन्स निकाल दिए हैं और थोड़ी सी सिलाई लगी हुई है यहाँ पर, इसको भी निकालेंगे। तो देखिए ये सामने का पल्ला रहेगा और ये पीछे का पल्ला रहेगा। तो ये हम अभी साइड में रख लेते हैं। सबसे पहले हम सामने के पल्ले के ऊपर kurti की cutting करेंगे, ठीक है। तो पीछे के पल्ले की हम बाद में cutting करेंगे। अब सबसे पहले हम इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे सामने के पल्ले को, ठीक है। तो देखिए बीचों बीच सेंटर से इसको फोल्ड करना है। और देखिए यहाँ पर हमने जो पोटली बटन्स निकाले थे तो उसके कुछ धागे बाहर की तरफ दिख रहे हैं, इनको हम यहाँ से कट कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से कट कर लेना है। अब देखिए यहाँ हम एक एक पिन लगा देते हैं, क्योंकि ये जो कट किया हुआ हिस्सा है ये इधर उधर ना फिसले, इसलिए हमें यहाँ पे इस तरह से पिन लगा लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर इसके बाद ऊपर की तरफ हम एक लाइन खींचेंगे। अब ये जो लाइन हमने खींची है इस लाइन से नीचे की तरफ हम kurti की लंबाई का मार्किंग करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से अच्छे से टेप को ऊपर की तरफ मिला के रखेंगे और नीचे की तरफ हम kurti की लंबाई का मार्किंग करेंगे। तो इकतालीस इंच kurti की लंबाई है, तैयार लंबाई, उसमें हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए और इस प्रकार से हम साढ़े बयालीस इंच पर इसका मार्किंग करेंगे, ठीक है, क्योंकि एक इंच नीचे की तरफ फोल्ड होगा और आधा इंच चला जाएगा शोल्डर की तरफ। अब इस प्रकार से देखिए एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम शोल्डर का मार्किंग कर लेते हैं। अब ऊपर की तरफ हमने जो लाइन खींची है यहाँ पर हम शोल्डर का मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए शोल्डर है साढ़े चौदह इंच, तो उसका आधा करते हैं तो सवा सात इंच हो जाएगा। तो सवा सात इंच पर एक मार्किंग करेंगे और देखिए आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए, क्योंकि देखिए ये जो kurti है ये collar neck kurti है और collar neck kurti में हमें जितना शोल्डर है उतना ही शोल्डर लेना होता है और आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए, ठीक है। तो देखिए सेम मार्किंग हम इस तरफ कर लेंगे नीचे की तरफ भी और एक सीधी लाइन खींच देंगे इस प्रकार से। तो देखिए शोल्डर जो हमने लिया है वो मार्जिन सहित पौने आठ इंच हो गया। तो पौने आठ इंच पर हम इस तरह से मार्किंग करेंगे। तो आर्मोल की लंबाई हमने पौने आठ इंच ली। अब इस लाइन के ऊपर हमें chest का मार्किंग करना है। तो देखिए इस kurti में chest का size है अड़तीस इंच, तो अड़तीस इंच में हम दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो वो हो जाएगा चालीस इंच। चालीस का हम यहाँ पे फोर पार्ट लेंगे, दस इंच, ठीक है। तो इस प्रकार से दस इंच पर मार्किंग कर लेना है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। आप अपने इच्छा अनुसार मार्जिन रख सकते हैं, मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच रखा है, दो इंच भी आप रख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से अब हमने आर्मोल का शेप दे दिया यहाँ पर।
अब इसके बाद देखिए आर्मोल की लाइन के अंदर की तरफ हमें एक इंच लेना है और इसको इस तरह से ऊपर की तरफ मिला देना है और यहाँ से हम फ्रंट आर्मोल का शेप देंगे। देखिए यहाँ पर मैंने आर्मोल की मार्किंग कर ली है। अब इसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए हम बाकी की मार्किंग कर लेते हैं तब तक। देखिए यहाँ पर हम कमर का मार्किंग कर लेते हैं। चौदह इंच कमर की लंबाई है तो आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे और साढ़े चौदह इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे। अब हिप है यहाँ पर इस kurti में साढ़े बीस इंच और उसमें आधा इंच प्लस करेंगे तो वो हो जाएगा इक्कीस इंच। तो इक्कीस इंच पर हम हिप का मार्किंग करेंगे। अब यहाँ पर एक एक इस तरह से सीधी लाइन खींच देंगे। तो देखिए ये हो गई कमर वाली लाइन और ये हो गई हिप वाली, ठीक है। अब यहाँ पर हम कमर का मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए इस kurti में कमर है छत्तीस इंच, तो उसमें हम दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो वो हो जाएगा साढ़े नौ इंच। तो हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच पर एक मार्किंग करेंगे, ठीक है। देखिए इस प्रकार से ये हो गया नौ इंच और आधा इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर लेंगे तो ये हो गया साढ़े नौ इंच और यहाँ पर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने साढ़े नौ इंच कमर ली है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया मार्जिन के लिए। अब इसके बाद यहाँ पर हम हिप का मार्किंग कर लेते हैं। अब हिप राउंड है यहाँ पर छियालीस इंच, उसका हम यहाँ पर फोर पार्ट लेंगे साढ़े ग्यारह इंच, ठीक है। और साढ़े ग्यारह इंच में हम आधा इंच प्लस करेंगे इसमें, ठीक है। इस प्रकार से आधा इंच प्लस करने के बाद यहाँ पर ये हो गया बारह इंच और एक इंच रखेंगे हम प्लीट्स डालने के लिए। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे मार्किंग कर लिया है। अब इनको इस तरह से मिला देंगे। अब देखिए इसके बाद हम kurti के घेरे के लिए मार्किंग करेंगे। तो जितना यहाँ पर हमने हिप लिया है उतना ही हम नीचे की तरफ मार्किंग करेंगे, ठीक है। इस प्रकार से बारह इंच पर मार्किंग करेंगे। अगर आप चाहे तो इससे ज़्यादा भी घेरा रख सकते हैं kurti का, यहाँ पर मैंने इतना ही रखा है। अब देखिए एक इंच एक्स्ट्रा लिया मैंने यहाँ पर प्लीट्स फोल्ड करने के लिए। तो इस प्रकार से देखिए अब इनको मिला देंगे। देखिए इस प्रकार से हमने पूरा मिला दिया। अब इतना मार्किंग हो जाने के बाद यहाँ पर हम इसकी cutting कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए इस प्रकार से मार्जिन वाली लाइन से हमें कट करना है और यहाँ पर हमें बैक आर्मोल से इसकी cutting करनी है। तो इस प्रकार से देखिए हमने kurti की cutting कर ली। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर जो फिटिंग के निशान है वहाँ पर एक एक कट लगाएंगे इस प्रकार से। अब चलिए इसके बाद यहाँ पर हम गले की मार्किंग कर लेते हैं। तो जैसे कि ये हम मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि हम यहाँ पर collar kurti की cutting करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम collar kurti के अनुसार ही गले की मार्किंग करेंगे। तो इस प्रकार से देखिए चौड़ाई मैंने रखी है तीन इंच और लंबाई रखी है साढ़े तीन इंच। तो इस प्रकार से हम इसको मिला देंगे। यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे, यहाँ पर भी तीन इंच पर मार्किंग करेंगे और इस प्रकार से बॉक्स रेडी कर लेंगे। अब यहाँ पर हम देखिए इस प्रकार से गोल गले का शेप देंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम एक इंच नीचे की तरफ डाउन करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इस प्रकार से हमने इसको एक इंच डाउन कर लिया।
अब चलिए इसके बाद बात करते हैं आर्मोल के बारे में, ठीक है। तो देखिए आर्मोल में हमें इस प्रकार से आधा इंच ऊपर की तरफ छोड़ना है, मार्जिन जो हमारा चला जाएगा सिलाई में, और इस प्रकार से आर्मोल को नापना है। तो इस kurti में आर्मोल है नौ इंच, तो ये देखिए ये आठ इंच ही आ रहा है। तो इस कंडीशन में क्या करना है, देखिए आर्मोल को नीचे की तरफ इस तरह से पौन इंच तक डाउन कर लेना है, ठीक है। इस प्रकार से हम इसको उतारेंगे। तो यहाँ पर भी देखिए मैंने एक सीधी लाइन खींच दी और सेम मार्किंग हमें इस प्रकार से कर लेना है, जो हमने पहले मार्किंग की थी उसी प्रकार से। अब आर्मोल को इस तरह से नीचे की तरफ थोड़ा उतार देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर आर्मोल की गोलाई नापेंगे, तो अठारह इंच आर्मोल की गोलाई है, उसका आधा करेंगे तो वो हो जाएगा नौ इंच। तो नौ इंच यहाँ पर आना चाहिए। तो देखिए इस प्रकार से यहाँ पर नीचे उतारने के बाद ये नौ इंच आ रहा है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आपको आर्मोल को ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, चाहे आप ब्लाउज की cutting करते हो या फिर kurti की। आर्मोल को बिना चेक किए आप kurti को cutting नहीं करेंगे। इस प्रकार से आपको पहले नाप लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर कम आर्मोल था तो यहाँ पर मैंने पहले नहीं नापा था, मुझे पता था, ठीक है। तो मैंने आपको ये बताने के लिए ही यहाँ पर थोड़ा सा कम आर्मोल लिया था। अब यहाँ पर इस प्रकार से अगर आपके kurti में कम हो जाता है आर्मोल की गोलाई तो इस प्रकार से आप उसको बढ़ा सकते हैं। लेकिन देखिए आर्मोल की आपको गोलाई ज़्यादा नहीं लेना है, अगर ज़्यादा ले लेंगे तो आप उसको बाद में छोटा नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। आर्मोल को आपको एक बार cutting करने से पहले नाप लेना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम पीछे पल्ले की cutting करेंगे। तो पीछे के पल्ले को मैंने इस प्रकार से बिछा के रखा है डबल फोल्ड में। अब यहाँ पर देखिए बराबर ऊपर से एक सीधी लाइन खींच देंगे, ये देखिए इस प्रकार से। अब इस लाइन के नीचे की तरफ हमें एक इंच लेना है। पीछे पल्ले में आपको एक इंच बढ़ा के लेना है क्योंकि collar neck kurti है, तो इस प्रकार से एक इंच बढ़ा के लेना है, ठीक है। नहीं तो अगर आप इस प्रकार से एक इंच एक्स्ट्रा नहीं लेंगे पीछे पल्ले में तो आपकी kurti जो है वो सामने की तरफ खींचने लगेगी, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब देखिए सामने वाले पार्ट को हमें इस प्रकार से पीछे पल्ले पल्ले के ऊपर मिला के रखना है बराबर। और देखिए जो एक इंच हमने ऊपर की तरफ लिया है उसको छोड़ के इस प्रकार से इस सामने वाले पार्ट को रखना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको कैसे रखा है। अब इसको इस तरह से एज it is छाप देंगे। और देखिए जहाँ जहाँ पर हमने कट लगाया है वहाँ पर इस तरह से मार्किंग कर लेना है बराबर। अब गले की चौड़ाई ले लेते हैं तीन इंच पीछे वाले पल्ले में और इस तरह से एक इंच नीचे की तरफ शोल्डर को डाउन कर लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमने शोल्डर को डाउन कर लिया। अब इसके बाद यहाँ पर पीछे वाले पल्ले में हम गोल गले का शेप दे देंगे इस प्रकार से। देखिए एक इंच हमें पीछे पल्ले में रखना है लंबाई गले की, क्योंकि यहाँ पे हमें collar अटैच करना है। तो इस प्रकार से हमने गले की मार्किंग कर ली। अब चलिए पीछे वाले पल्ले को हम यहाँ पर कट कर लेते हैं इस प्रकार से। तो देखिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जब तक आप पीछे पल्ले की cutting नहीं करेंगे तब तक आप फ्रंट आर्मोल की cutting नहीं करेंगे सामने वाले पल्ले में, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आप देखिए हम ऊपर से इस तरह से इसको बराबर कर लेते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हम गले की cutting कर लेते हैं इस प्रकार से।
अब देखिए इसके बाद यहाँ पर हमें एक एक कट लगा लेना है पीछे वाले पल्ले में भी। अब देखिए यहाँ पर हम दोनों पार्ट्स को अलग अलग कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया बैक पार्ट और ये हो गया फ्रंट पार्ट। अगर आपका सेम प्लेन कपड़ा होता है तो इस प्रकार से आप ज़रूर मार्किंग कर लीजिएगा फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स का। अब यहाँ पर देखिए इस प्रकार से हम फ्रंट आर्मोल की cutting कर लेते हैं। तो देखिए फ्रंट वाले पार्ट में हमने फ्रंट आर्मोल की cutting कर ली है। अब चलिए इन दोनों पार्ट्स को हम साइड में रख लेते हैं और यहाँ पर हम आस्तीन की cutting कर लेते हैं, ठीक है। तो आस्तीन cutting करने के लिए मैंने इस प्रकार से फोर फोल्ड में कपड़े को बिछा के रखा हुआ है और यहाँ पर हम थ्री फोर size का स्लीव cutting करने वाले हैं। इस प्रकार से हम देखिए बॉटम में एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब यहाँ पर हम आस्तीन की लंबाई का मार्किंग करेंगे। तो आस्तीन की लंबाई है पंद्रह इंच, तो उसमें हम डेढ़ इंच प्लस करके यहाँ पर ऊपर की तरफ मार्किंग करेंगे। तो इस प्रकार से साढ़े सोलह इंच पर इस मार्किंग कर लेना है। तो इस प्रकार से देखिए सेम मार्किंग इस तरफ भी कर लेंगे और एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें ऊपर से इस तरह से देखिए टेप रखना है और ऊपर से तीन इंच पर मार्किंग करना है। तो इस प्रकार से तीन इंच पर मार्किंग करेंगे और यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच देंगे। अब यहाँ पर देखिए ये जो हमने लाइन खींची है यहाँ पर हमें आर्मोल का मार्किंग करना है। नौ इंच आर्मोल है तो इस प्रकार से टेप रखेंगे और नौ इंच पर मार्किंग करेंगे और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम एक तिरछी लाइन खींच देंगे इस प्रकार से और देखिए जितना हमने यहाँ पे आर्मोल लिया है उसका आधा कर लेना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम साढ़े चार इंच पर मार्किंग करेंगे और इस प्रकार से आधा इंच ऊपर की तरफ मार्किंग करके यहाँ पर आस्तीन की गोलाई दे देना है। तो इस प्रकार से आस्तीन की गोलाई देंगे। अब देखिए इस प्रकार से इसको नीचे की तरफ उतारते हुए यहाँ पर आस्तीन की गोलाई को देना है। अब इतना हो जाने के बाद यहाँ पर हम मोरी का मार्किंग करेंगे। तो छः इंच आस्तीन की मोरी है तो छः इंच पर मार्किंग करेंगे और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। अब इन निशानों को इस तरह से मिला देंगे। तो देखिए आस्तीन की हमारी ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई। अब इसको हम यहाँ पर कट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर सेंटर पर एक कट लगाएंगे और फिटिंग का जो निशान है वहाँ पर एक कट लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम फ्रंट आर्मोल का भी शेप देते हैं इस प्रकार से और इसको हम यहाँ पर कट कर लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए फ्रंट आर्मोल को कट कर लेना है और इस प्रकार से एक एक मार्किंग कर लेना है ताकि हमें पता चले कि ये फ्रंट वाला हिस्सा है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने आस्तीन की पूरी cutting कर ली है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.